सबसे बड़ी समस्या रोज़गार की है और इस वक्त हम दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में मौजूद हैं। यहाँ पर दिल्ली सरकार बीते दो सालों से रोज़गार मेला लगा रही है और तीसरे साल भी दिल्ली सरकार ने रोज़गार मेला लगाया है। यहाँ पर आपको जितने भी यहाँ पर ये युवा दिखाई दे रहे हैं, ये लोग सभी रोज़गार के लिए आए हैं। किसी के किसी ने दो सालों से ग्रेजुएशन कर लिया है, किसी ने चार सालों से कर लिया है, किसी ने ट्वेल्थ पास की है। तो जितने भी यहाँ पर युवा आप देख रहे हैं, ये सभी यहाँ पर फॉर्म भर रहे हैं और रोज़गार की तलाश में इस रोज़गार मेले में आए हैं। इनसे बात भी करेंगे कि आखिर आ, कब से ये लोग JOB ढूंढ रहे हैं और क्या क्या प्रोफाइल ढूंढ रहे हैं। क्या किया है आपने ग्रेजुएशन?
मैंने बी सी ए किया है।
कब किया था?
दो हज़ार सत्रह में जिम्स I P O से।
JOB मिली आपको?
नो, अभी तक JOB तो नहीं मिली।
Twelfth plus I T I.
कितने साल हो गए ट्वेल्थ?
ट्वेल्थ किए हुए तो दस साल हो गए।
नौकरी नहीं मिली अभी तक?
नौकरी मिली थी, कहीं करते तो वही कॉन्ट्रैक्ट बेस पे निकाल देते छः महीने एक साल के बाद।
यहाँ से कितनी उम्मीदें आपको?
उम्मीदें देखो भाई साहब, अभी आए हैं, उम्मीद लेके आए हैं, उम्मीद इतनी दूर घर से आए हैं तो।
तो हम फ्रेशर हैं, अभी देखने आए हैं क्या
एक्सपीरियंस के एक्सपीरियंस होता क्या नई नई जगहों में जाके। वैसे हम रेगुलर कॉलेज से हैं, अभी हमारा थर्ड ईयर चल रहा है, थर्ड ईयर के बाद होगा जो कुछ होगा। तो हम
ये भी अच्छी बात है।
मैंने एम एस सी किया हुआ है केमिस्ट्री से।
एम एस सी किया हुआ है, काफ़ी पढ़े लिखे हैं आप तो।
हाँ, तो मैंने फॉर्म भर दिया है, सबमिट कर दिया।
कब की थी आपने एम एस सी?
दो हज़ार पंद्रह में की थी, उसके बाद भी JOB की थी, तो फिर JOB छोड़ दी थी। छोड़ वही ज़्यादा ग्रोथ नहीं थी उसमें, तो ग्रोथ नहीं थी उसमें तो इसीलिए JOB छोड़ दी।
क्यों? ठीक है, देखिए मास्टर्स वाले भी आए हैं यहाँ पर, हम बात कर रहे हैं, इन्होंने एम एस सी किया है। यहाँ पर जॉब फेयर से कितनी उम्मीदें आप?
उम्मीदें तो सर काफ़ी हैं, भीड़ देख के लगता है कि हाँ कि चलो कुछ तो भला होगा इंसानों का भी यहाँ पे।
दो हज़ार पंद्रह में बीटेक करी है फाइनल। ऐसा अभी JOB छोड़ दी है मैंने, अभी यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ।
क्यों छोड़ी आपने?
वही सैलरी इशू था मे बी।
JOB मिलती भी है तो सैलरी इतनी कम होती है कि उससे गुजारा नहीं।
हाँ, फैक्ट है।
बहुत अच्छा है ये जो दिल्ली सरकार ने किया है रोज़गार के लिए, क्योंकि यहाँ मैं देख रही हूँ हर एज के लोगों के लिए JOB वैकेंसीज उन्होंने निकाली हैं। मैं हूँ या मेरे साथ ये यंग लड़की है, she is nineteen years old, तो सभी के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ है।
बेरोज़गार लोगों से बात की जो कि नौकरी की तलाश में इस रोज़गार के मेले में आए हुए हैं और सभी को उम्मीद है कि वो यहाँ पर आए हैं तो नौकरी लेकर ही जाएंगे।